आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर। तो देखिए, ये करंट अफेयर्स की वीडियो है आपके सामने और यह है वीडियो का सेकंड पार्ट है। इससे पहले हमने पार्ट वन की वीडियो आपको प्रोवाइड कराई थी आगामी परीक्षाओं के लिए, जो कि 2024 में संभावित हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है इसमें, हाल ही में किस बैंक ने इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रांड इश्यू के जरिए सात हज़ार चार सौ पच्चीस करोड़ रुपए जुटाए हैं? तो सही ऑप्शन है इसका option number B, H D F C bank. और इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका राइट ऑप्शन है। ए और बी दोनों हैं, यानी कि चिराग शेट्टी और रंकी रेड्डी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, आईपीएल इतिहास के दूसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बने पैट कमिंस को किस देश या किस टीम ने खरीदा है? तो तैंतीस का सही ऑप्शन होगा आपका क्वेश्चन नंबर तैंतीस का ए ऑप्शन, सनराइजर्स हैदराबाद। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में किस राज्य ने सर्वाधिक पदक हासिल किए हैं? तो इसका सही ऑप्शन है option number B, option number B यानी कि हरियाणा इसका सही ऑप्शन है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, छत्तीसगढ़ राज्य विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो देखिए, इसमें ऑप्शन में दे रखा है, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। भूपेश बघेल दे रखा है इसमें, रमन सिंह, शत्रुघ्न सिन्हा, अशोक गहलोत। तो क्वेश्चन नंबर यानी कि पैंतीस का सही ऑप्शन है बी ऑप्शन, यानी कि रमन सिंह इसका राइट ऑप्शन है। और इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, पीएम मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर स्वयं सर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किस शहर में किया है? तो क्वेश्चन नंबर छत्तीस का ऑप्शन है बी, बनारस में इसका उद्घाटन किया गया है। और इसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में किस देश के शासक ने निधन के बाद भारत सरकार की, यानी कि भारत सरकार ने एक दिन के राजकीय शोक की घोषणा की है? तो क्वेश्चन नंबर इसका आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर डी, कुवैत। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आपका अड़तीस है, टेस्ट क्रिकेट में 500 या इससे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के आठवें गेंदबाज कौन बने हैं? तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस का सही ऑप्शन है option number A, Nathan Lyon. और इसके बाद क्वेश्चन है उनतालीस, इजराइल ने किसे भारत में नए राजदूत के रूप में नियुक्त किया है? इसका राइट ऑप्शन है सी, रुवेन अजार। रुवेन अजार को नियुक्त किया है। और इसके बाद है चालीस, किस भारतीय ने हाल ही में अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी माउंट विंसन पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की है? तो क्वेश्चन नंबर चालीस का सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, शेख हसन खान। शेख हसन खान। और इसके बाद है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस का कप्तान किसे नियुक्त किया गया है? तो इकतालीस का डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, हार्दिक पांड्या को नियुक्त किया गया है। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर बयालीस, fast attack craft INS Tarmugli को किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया है? तो इसका आंसर है बयालीस का ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है, विशाखापट्टनम डॉकयार्ड, यानी कि विशाखापट्टनम डॉकयार्ड इसका राइट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर है फोर्टी थ्री, बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? तो तैंतालीस का सही ऑप्शन है M S Dhoni, option number D. इसके बाद चौवालीस क्वेश्चन है, United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका राइट ऑप्शन है डी ऑप्शन, अंतिम पंघाल। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत के चौरासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो पैंतालीस का सही ऑप्शन है option number A, Vaishali Ramesh Babu.
इसके बाद क्वेश्चन है छियालीस, तिरुवल्लुपुरम को समर्पित प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया गया है? तो छियालीस का सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, फ्रांस। और इसके बाद अगला क्वेश्चन है, साल 2023 में गूगल के टॉप यानी कि 10 ट्रेडिंग एथलीटों की लिस्ट में इकलौते भारतीय क्रिकेटर कौन बने हैं? तो सैंतालीस का जो सही ऑप्शन होगा, तो देखिए दूसरी स्लाइड पे जाना पड़ेगा इसमें। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो लिखा है शुभमन गिल, इसका राइट ऑप्शन है। और इसके बाद क्वेश्चन है अड़तालीस, टीएमसी के किस सांसद को संसद के शीतकालीन सत्र की शेष अवधि तक राज्यसभा से निलंबित कर दिया गया है? तो अड़तालीस का सही ऑप्शन है ए, नुसरत जहां रूही। और इसके बाद क्वेश्चन है उनचास, किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया है? तो इसका आंसर है उनचास का right option D, Nitin Sahni. Nitin Sahni इसका राइट ऑप्शन है। इसके बाद पचास क्वेश्चन है, समुदायों को नेतृत्व करने दो विषय के साथ एक दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? तो राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, विश्व एड्स दिवस। अगला क्वेश्चन है इक्यावन, सियाचिन ग्लेशियर के ऑपरेशन पोस्ट पर तैनात होने वाली पहली महिला मेडिकल ऑफिसर कौन बनी है? तो इसका राइट ऑप्शन है फातिमा वसीम। ये ऑप्शन बिल्कुल राइट है इसमें। क्वेश्चन नंबर बावन, किस अभिनेता को इटली के प्रतिष्ठित नागरिक सम्मान Order of Merit of the Italian Republic से सम्मानित किया गया? तो क्वेश्चन नंबर बावन का राइट ऑप्शन है कबीर बेदी। इसके बाद क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तिरपन, अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार 2023 से किस देश की एनजीओ को सम्मानित किया गया है? तो तिरपन का राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर सी, अफगानिस्तान। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर चौवन, गेंद के लिहाज से टी ट्वेंटी वन में सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो चौवन का राइट ऑप्शन है ए, सूर्य कुमार यादव।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर पचपन, आईएमएफ ने अर्थव्यवस्था में सुधार के लिए श्रीलंका को कितने मिलियन अमेरिकी डॉलर की सहायता प्रदान करेगा? तो पचपन का राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, तीन सौ सैंतीस मिलियन। अगला है छप्पन नंबर पे question, Padmapani life time achievement award से किसे किसे दिया जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर छप्पन का राइट ऑप्शन है option number B, Javed Akhtar. इसके बाद क्वेश्चन है सत्तावन, इंटरनेशनल एंटी करप्शन चैंपियन के रूप में किसे नामित किया गया है? तो इसका राइट ऑप्शन है ए, निखिल डे। इसके बाद क्वेश्चन है अट्ठावन, वार्षिक सार अमरतला तोंगरा महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो अट्ठावन का राइट ऑप्शन है बी, अरुणाचल प्रदेश में। इसके बाद है question number 59, global partnership on artificial intelligence शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया गया? 59 का सही ऑप्शन है ए ऑप्शन, नई दिल्ली। इसके बाद क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर साठ। क्वेश्चन नंबर साठ है संयुक्त सैन्य अभ्यास बिनबैक्स 2023 का आयोजन भारत और किस देश के मध्य आयोजित किया गया है? तो साठ का बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, वियतनाम। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर इकसठ, विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस वॉइस ऑफ यूथ पहल किसने शुरू की है? तो इकसठ का ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक है, नरेंद्र मोदी। इसके बाद बासठ नंबर क्वेश्चन है, world association of investment promotion agency का विश्व निवेश सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो बासठ का सही ऑप्शन है सी, नई दिल्ली। बासठ का सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है। तिरसठ question number, climate change performance index 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो तिरसठ का डी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, सातवीं रैंक आई है भारत की। हाल ही में जारी ग्लोबल पॉल्यूशन रैंकिंग में कौन सा शहर शीर्ष पर है? तो चौंसठ नंबर क्वेश्चन का सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, लाहौर। इसके बाद क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पैंसठ, गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट ने कौन सा एडवांस्ड एआई मॉडल लॉन्च किया है? तो पैंसठ का सही ऑप्शन है बी, जेमिनी। इसके बाद है छियासठ नंबर पे जयपुर वैक्स म्यूजियम में किसकी प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो छियासठ का सही ऑप्शन है ए, बी आर अंबेडकर.
और इसके बाद क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री को कृषि मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो सड़सठ वाले का क्वेश्चन का नंबर है आंसर सही बी, अर्जुन मुंडा। यानी कि किस केंद्रीय मंत्री को कृषि मंत्रालय का अतिरिक्त प्रभार दिया गया? अर्जुन मुंडा को। क्वेश्चन नंबर अड़सठ, किसे टाइम मैगजीन द्वारा पर्सन ऑफ द ईयर नामित किया गया है? तो अड़सठ नंबर का आंसर है सी, टेलर स्विफ्ट। इसके बाद आंसर है, प्रश्न नंबर है सिक्सटी नाइन, किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट में शामिल किया गया है? तो सिक्सटी नाइन का सी ऑप्शन बिल्कुल राइट है, असम, सॉरी गुजरात राज्य है इसका। किस राज्य के गरबा नृत्य को यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट में शामिल किया गया है? ऑप्शन नंबर यानी कि इसका गुजरात आंसर सही है। और इसके बाद क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आपका है सत्तर नंबर पे, नासा के मार्स रोवर को ऑपरेट करने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो इसका राइट ऑप्शन है सी, अक्षता कृष्णामूर्ति। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और जो लोग नए हों वह सब्सक्राइब करना ना भूलें हमारे इस चैनल को। पूरा वीडियो सुनने के लिए धन्यवाद।